हेलो एवरीवन सो आज के इस वीडियो में हम Baire category theorem के बारे में डिस्कस करेंगे बट उससे पहले कुछ जो टर्म्स उसमें यूज़ होगी उसको देख लेते हैं सो that theorem जो है वो अच्छे से समझ में आए। ज़्यादा डीपली नहीं समझेंगे इन डेफिनेशंस को। मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़्यादा अच्छे से इस चीज़ पोर्शन को कवर करूँगी विद एग्जाम्पल्स तो स्टार्ट करते हैं First category space से। कोई भी स्पेस जो है वो First category space कब होता है अगर आप उस स्पेस को आ, किस तरीके से लिख सको union of a countable family of nowhere dense set. जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है इस स्पेस को हम First category space कब बोलेंगे जब आप उसको यूनियन में लिख सको और ये जो आप ए आईज लिख रहे हो वो कैसा सेट हो nowhere dense set, मतलब कहीं पर भी वो डेंस सेट नहीं होगा। nowhere dense set की डेफिनेशन भी अभी हम देखेंगे। तो यहाँ पर ए आईज कैसे होंगे, कहीं पर भी डेंस नहीं होंगे, nowhere डेंस होंगे। और कैसी फैमिली होगी, काउंटेबल फैमिली होगी, ठीक है। काउंटेबल मतलब जो नेचुरल नंबर के साथ वन टू वन कॉरेस्पॉन्डेंस रखे। डेफिनेशन क्या हो गई फिर इसकी कि एक्स टी कोई metric space है और उसका कोई आपने सबसेट ले लिया, ठीक है। और इस ए को हम First category space तब बोलेंगे जब हम इसको इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकें, union of a countable family of nowhere dense set. If A I is a countable family of nowhere dense set then इसको इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। डेंस सेट के बारे में मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ कि डेंस सेट क्या होते हैं, उसकी एक वीडियो अलग से है, लिंक आपको मिल जाएगा। एक और डेफिनेशन हम डिस्कस करते हैं डेंस सेट की कि कोई भी सेट जो है वो डेंस सेट कब होगा। X D be a metric space and A be a subset of X, we say that A is dense और everywhere dense in x. अगर आप उसको डेंस बोल रहे हो या एवरीवेयर डेंस बोल रहे हो एक ही बात है। तो ए को आप डेंस कब बोलोगे एक्स के अंदर, अगर जब आप इस ए का क्लोजर निकालते हो और वो एक्स के इक्वल आ जाए, ठीक है। या फिर किसी भी सेट को अगर आप ये बोल रहे हो कि ये सेट जो है डेंस है इसके अंदर, तो बेसिकली करना क्या है, उस सेट का आपको क्लोजर निकालना है और वो जो है अगर उसके इक्वल हो जाता है, जिसके अंदर भी आपको डेंस निकालना है, अगर वो उसके इक्वल हो जाता है तो सेट जो है वो डेंस होगा। ए क्लोजर किसके इक्वल होता है, ए यूनियन और डिराइव सेट, जो लिमिट पॉइंट्स का सेट बनता है डिराइव सेट होता है, और जब इन दोनों का यूनियन लेते हैं तो क्लोजर बन जाता है ना, तो ये जो है इसके इक्वल हो, that is equals to X. जैसे यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, ए जो है कोई रैशनल नंबर्स ले लिए और एक्स जो है हमने रियल नंबर ले लिया। मतलब ये बोलना चाह रहे हैं कि ए जो है वो डेंस है एक्स में या रैशनल नंबर जो है वो डेंस है रियल नंबर्स में, ये चीज़ चेक करना चाहते हैं। तो क्या करना है, इसका क्लोजर निकालना है। ए का क्लोजर निकालने का मतलब आप रैशनल नंबर्स का क्लोजर निकाल रहे हो, ये इसके इक्वल हो जाएगा, क्लोजर जो है इसका क्यू यूनियन क्यू डैश, और जो इसके लिमिट पॉइंट होते हैं रैशनल नंबर्स के वो रियल नंबर होते हैं, तो इसके इक्वल लिख दिया। यूनियन करोगे तो रियल नंबर के इक्वल आ जाएगा, मतलब ए ए का जो क्लोजर है या फिर क्यू का जो क्लोजर है वो रियल नंबर्स के इक्वल आ गया। और आपको चेक करना था इसके लिए, है ना, तो आपका ए क्लोजर अगर इसके इक्वल आ गया that is equals to x, तो मतलब कि ए जो है वो डेंस हो गया एक्स में। जो अभी हमने डेंस सेट की डेफिनेशन पढ़ी, डेंस सेट को आप एक और तरीका है जिससे चेक कर सकते हो, जो कि मैंने, जैसा कि मैंने बोला कि मैंने फर्स्ट वीडियो में बता बताया है, वो दूसरी डेफिनेशन थी। सो, अब आ जाते हैं नेक्स्ट डेफिनेशन पे, that is nowhere dense set, ठीक है। So the definition is let X D be a metric space और ए इसका कोई सबसेट है उस स्पेस का, तो ए को हम nowhere dense sub sorry nowhere dense set कब बोलेंगे, अगर आप उसका उस सेट का क्लोजर निकालते हो और उसका इंटीरियर चेक करते हो, अगर वो फाई के इक्वल हो जाता है तो वो nowhere dense set होता है। इफ़ क्लोजर हैज़, या फिर आप सिंपल वर्ड्स में अगर बोलो कि if closure has empty interior, closure का अगर इंटीरियर जो है वो एम्प्टी होता है तो वो सेट कैसा हो जाएगा, nowhere dense set. इसकी एक और डेफिनेशन है, A subset A of metric space is said to be nowhere dense set if A closure does, uh, does not contain any non-empty open set. ये भी जस्ट वही बात है कि अगर ए क्लोजर में कोई भी अगर आपको ओपन सेट नहीं मिलते तो वो नोवेयर डेंस हो जाएगा, क्योंकि जैसा अभी हमने फर्स्ट डेफिनेशन में बोला कि उसका जो क्लोजर है वो एम्प्टी इफ होता है, इसका मतलब क्या हुआ, अगर कोई भी ऐसा एलिमेंट आपको नहीं मिलेगा उसके अंदर, अगर एम्प्टी है तो, अगर एलिमेंट नहीं मिलेगा तो उसको एज अ सेंटर मानते हुए आप कोई भी ओपन स्फीयर ड्रॉ नहीं कर सकते, और ओपन स्फीयर ड्रॉ नहीं कर पाओगे तो वो ओपन सेट नहीं आपको मिलेगा। तो मोर मोर और लेस एक ही सेम ही बात है। तो सेकेंड डेफिनेशन ये हो गई। Third definition, a subset A for metric space is said to be nowhere dense set if each non-empty open set contains an open sphere disjoint from A. फिर भी देखो वही सेम ही चीज़ कह रहे हैं, तो सेंटेंस को थोड़ा सा चेंज कर दिया है कि जो open set contains an open sphere, कोई भी ओपन सेट है ओपन स्फीयर को जो कंटेन कर रहा है उसमें, और जिस सेट को हम चेक कर रहे हैं कि वो डेंस है या नहीं, डेंस नहीं है, वो उससे डिसजॉइंट है। डिसजॉइंट है इसका मतलब ओपन सेट में ये जो ओपन स्फीयर है वो आपको ए के अंदर नहीं मिल रहा, डिसजॉइंट है, उससे अलग है। और यही चीज़ हमने फर्स्ट और सेकंड डेफिनेशन में भी बोली। लास्ट डेफिनेशन या फिर या फिर आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो, जो एस आर एक्स है मतलब एक्स को सेंटर मानते हुए और आर रेडियस है, ये हम रिप्रेजेंट करते हैं ना इस तरीके से कि आपने किस पॉइंट को सेंटर मानते हुए एक स्फीयर ड्रॉ करा है, तो यही वही सेम चीज़ है जो ओपन स्फीयर की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, वो डिसजॉइंट है ए से, मतलब कि इन दोनों में कोई भी इंटरसेक्शन पॉइंट नहीं है, और ये किसके इक्वल है, फाइव के इक्वल है। ये सारी चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रही हूँ बिकॉज ये रिजल्ट हम यूज़ करने वाले हैं Baire category theorem में, तो आपको पता होना चाहिए कि हमने किस डेफिनेशन से इस चीज़ को लेकर आ रहे हैं, ठीक है। तो if G is an any non empty open set then there exist an open sphere such that, अगर ओपन सेट है, अगर हम मान के चलते हैं जी कोई ओपन सेट है, उसमें कोई पॉइंट होता है तो उसको हम सेंटर मानते हुए एक स्फीयर ड्रॉ कर पाएंगे, बट डेफिनेशन के अकॉर्डिंगली हमने बोला वो डिसजॉइंट होगा ए से, तो उसका जो इंटरसेक्शन है that is equals to five. अब आ जाते हैं second category space क्या होता है वो भी देख लेते हैं। Next definition is second category space. अगर कोई भी स्पेस जो है First category space नहीं होता तो उसको हम बोलते हैं second category space. जैसा कि अभी हमने बोला First category space में अगर आप उसको countable union of countable family of nowhere dense set इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हो तो First category space होगा, और जब आप नहीं रिप्रेजेंट कर सकते तो सेकेंड कैटेगरी हो जाएगा। A space which is not, uh, which is not of the first category is called the second category space. If it cannot be expressed as a union of a sequence of countable या फिर union of countable family of nowhere dense set. यहाँ पर Baire's category theorem की तीन स्टेटमेंट लिखी हुई है और तीनों स्टेटमेंट का जो है मतलब सेम ही है। First is a complete metric space cannot be written as a countable union of nowhere dense set. अभी हमने देखा डेफिनेशन First category space का, that was union of countable family of nowhere dense set, ठीक है। तो कोई भी कंप्लीट metric space को आप इस तरीके से नहीं लिख सकते, countable union, union of nowhere dense set. आप जब, अ, किसी भी चीज़ को countable union of nowhere dense set की तरह नहीं लिख सकते, वो जस्ट अभी हमने डेफिनेशन देखी कि वो क्या होता है, second category space होता है। तो अगर मैं ये लिखूं कि every complete metric space is of second category, तो ठीक है, ये भी बात ठीक है as a subset of itself, ठीक है। तो दोनों का सेम ही मतलब है। हम बार बार कंप्लीट metric space पढ़ रहे हैं इस थ्योरम में, तो कंप्लीट metric space होता क्या है? कोई भी metric space एक्स, उसको आप कंप्लीट metric space कब बोलेंगे? If every Cauchy sequence in X converges to a point in X. जिसने भी नॉर्म्ड लीनियर स्पेस की वीडियो देखी है, जिसको भी उसके बारे में पता है, आपको याद होगा हमने कंप्लीट या फिर बना करके एक डेफिनेशन डिस्कस की थी, हमें पता है अगर उसकी सारी सीक्वेंस जो है, सारी कोची सीक्वेंस जो है, अगर वो कन्वर्जेंट मिल जाती हैं तो हम उसको कंप्लीट बोलते थे, है ना। तो वही सेम चीज़ metric space में भी सेम वही कॉन्सेप्ट है कि अगर कोची सीक्वेंस जो है एक्स में वो सारी कन्वर्ज हो जाती हैं किसी भी पॉइंट पे जो एक्स में होगा, तो वो उसको हम बोलते हैं कंप्लीट metric space.
सो, अब प्रूफ जो है इसका वो स्टार्ट करते हैं। एक छोटा सा लेमा है जिसका रिजल्ट इसमें यूज़ किया गया है, बहुत ही ऑब्वियस सा रिजल्ट है। तो बट हम यहाँ से इसके जो मेन जो थ्योरम है उसका जो मेन प्रूफ है वहीं से शुरू कर रहे हैं। तो यहाँ पर x जो है वो हमने ओपन लिया है, x is open being a non empty open subset of itself, खुद का ही वो नॉन एम्प्टी ओपन सबसेट है। ए वन हमने ऐसा लिया है कि जो इसके अंदर कहीं पर भी nowhere dense in x, ठीक है, इसमें डेंस नहीं है, ए वन हमने ऐसा लिया है। Then there exist R one हम हमें मिलेगा जो वन से लेस होगा, ज़ीरो से बड़ा होगा। There exist an open sphere, क्योंकि एक्स ओपन था, ए वन जो हम ले रहे हैं नोवेयर डेंस ले रहे हैं एक्स में, तो एक आप एक्स वन एक एलिमेंट हमने ले लिया और उस एक्स वन पे हमने एक स्फीयर ड्रॉ कर दिया, ठीक है, और वो जो स्फीयर हमने ड्रॉ किया है उसका रेडियस जो है यहाँ पर लिखा भाई आर वन है, और इन एक्स सच दैट कि जब आप उसका इंटरसेक्शन कर रहे हो किसके साथ, ए वन के साथ, तो वो फाइव के इक्वल आ रहा है। जस्ट हमने अभी nowhere dense set में डेफिनेशन डिस्कस की थी, उसमें वहाँ पे मैंने बताया था कि जो एस आर एक्स है, मतलब कोई भी स्फीयर एक्स को सेंटर मानते हुए आर रेडियस है, उसका इंटरसेक्शन अगर आप ए के साथ कर रहे हो और वो फाइव के इक्वल आ जाता है तो किसी सेट को हम क्या बोलते हैं, nowhere dense set बोलते हैं। हमने एक्स को ओपन लिया, ए को क्या लिया, नोवेयर डेंस इन एक्स लिया, तो हम ये रिजल्ट लिख सकते हैं कि ये स्फीयर है उसका इंटरसेक्शन ए वन के साथ किसके इक्वल आ रहा है, फाइव के इक्वल आ रहा है, ठीक है। इसीलिए मैंने सारी नो nowhere dense set की जो डेफिनेशन है वो अलग अलग तरीके से हमने डिस्कस की थी। Let F one be the concentric closed sphere of radius R one का हाफ। अब यहाँ पर हम एफ वन कोई भी कॉन्सेंट्रिक मतलब जो सेंटर अभी आपने ऊपर वाले ए वन का लिया था वही सेंटर हम लेकर चल रहे हैं एफ वन के लिए। ये कैसा स्फीयर है, क्लोज्ड स्फीयर है, ठीक है, बाउंड्री के पॉइंट्स भी इंक्लूड होंगे। और जो आपने रेडियस लिया है, सेंटर तो सेम है, जो आपने रेडियस लिया है वो इस स्फीयर का एग्जैक्टली हमने हाफ लिया है। सेंटर सेम है, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स हैं, स्फीयर्स हैं, तो ये हमने एक्स वन, ये भी एक्स वन ही होगा क्योंकि सेम था, कॉन्सेंट्रिक सेंटर सेम था। देन इसका जो रेडियस है बट इसके हाफ लिया हुआ है, ठीक है। और ये जो स्फीयर कैसा है, क्लोज्ड स्फीयर है, तो एफ वन कैसे लिख सकते हो, एस डैश से रिप्रेजेंट किया गया है क्लोज्ड स्फीयर को। और जब आपका स्फीयर जो है ओपन होता है तो सिर्फ हम एस से रिप्रेजेंट करते हैं, सॉरी यहाँ पे एस बार, ठीक है। तो ये लिख दिया हमने एक्स वन जिसका रेडियस है ये। And consider its interior int F one is not equals to five. ये कंसिडर करके चलती है क्लोज्ड स्फीयर है, इसका इंटीरियर जो है वो फाइव के इक्वल नहीं है, ठीक है। तो अगर ये इसका जो इंटीरियर है वो फाइव के इक्वल नहीं है तो आप कोई एक एलिमेंट ले सकते हो, वो एलिमेंट हमने ले लिया एक्स टू, ठीक है। तो एक्स वन सेंटर था, एक्स टू हमने कोई इंटीरियर ले लिया। इतना ध्यान से समझते हैं, जैसे अगर हमने ये ले लिया सपोज करो, ठीक है, ये सेंटर था उसका एक्स वन, इसका जो ये रेडियस था वो था आर वन, ठीक है। ये ओपन स्फीयर था, ये वाला जो स्फीयर है अभी वो कैसा स्फीयर है, ओपन है। अब इसी को कॉन्सेंट्रिक था ना, तो ये मैंने बना लिया कुछ इस तरीके से। ये आपका है क्लोज्ड, सॉरी मुझे एग्जैक्टली हाफ बनाना चाहिए था, बट अब चलो कोई नहीं। इसका जो ये रेडियस है वो एग्जैक्टली आर वन का हाफ है, इस तरीके से। ये मानकर चल रहे हैं कि ये जो है वो फाई के इक्वल, इसका जो इंटीरियर है वो फाई के इक्वल नहीं है। इफ फाई के इक्वल नहीं है तो आप क्या ले सकते हो, कोई भी एक और दूसरा पॉइंट ले सकते हो, क्योंकि जब फाई के इक्वल है ही नहीं तो वो हमने एक्स टू ले रखा है, ठीक है। अब देखो, अगर मुझे जो मेरा कंप्लीट metric space है समझने की कोशिश करो, अगर एक्स जो है वो मेरा कंप्लीट metric space है, कंप्लीट metric space है, और इस ये जो थ्योरम है वो ये कहती है कि कंप्लीट metric space जो होगा वो second category space होगा। Second category space की क्या डेफिनेशन थी कि जब आप countable union of nowhere dense set, ये जो है इस टाइप इस फॉर्म में एक्सप्रेस ना कर पाओ, एक्स को अगर हम इस फॉर्म में एक्सप्रेस ना कर पाएँ, ठीक है, इंडेक्स सेट जो भी लेना है इस तरीके से ना एक्सप्रेस कर पाएँ तो वो second category space हो जाएगा। फिर ये प्रूव हो जाएगा कि ये कंप्लीट metric space जो है वो second category space है। जहाँ पर ये जो ए आईज होते हैं, ये जो ए आईज होते हैं वो कैसे होते हैं, nowhere dense set, ठीक है। A one, A two, A three ये सारे कैसे हैं, nowhere dense set हैं। और nowhere dense set की हमने दो तीन डेफिनेशंस पढ़ी, जिसमें एक ये था कि जो स्फीयर का जो इंटरसेक्शन हम लेंगे उसके साथ जो कि nowhere dense set है, that will be is equals to phi. तो अब A two is nowhere dense, interior F one contain करेगा। अब देखो ये जो, ये जो एक्स टू है, ये हमने इसके इंटीरियर से लिया था ना ये वाला पॉइंट, तो इसको एज अ सेंटर मानते हुए हम जो है एक स्फीयर ड्रॉ कर सकते हैं। सॉरी ये बाउंड्री पे नहीं जाएगा, थोड़ा अंदर टाइप बनाना है। तो ये इसको हम एक्स टू को सेंटर मानते हुए एक ओपन स्फीयर ड्रॉ कर रहे हैं। एस के ऊपर बार नहीं लगाया हुआ हमने, क्योंकि जब क्लोज्ड स्फीयर आप लिखोगे ना तो बार लगा देना। तो interior F one contains an open sphere X, X two और इसका रेडियस जो है are to. Sorry ये थोड़ा सा मेस हो गया, ये इसका जो रेडियस है वो are to मान लिया। और अब आप खुद देख लो कि जो हमने आर वन का हाफ लिया था रेडियस, उससे लेस होगा ना ये are to. यहाँ पर आर वन का हाफ भी लिख सकते हो, ये इससे तो लेस ही होगा क्योंकि ये पॉइंट इसके अंदर हमने लिया है और उस पर एक ओपन स्फीयर ड्रॉ किया है, ये बाउंड्री से टच नहीं होगा। तो ये कुछ आप इस तरीके से मान सकते हो।
देन सेम वही डेफिनेशन कि जो ओपन स्फीयर लिया है उसका इंटरसेक्शन ए टू के साथ will be not equals to phi as A two is nowhere dense set. Let F two be the concentric. अब इसके अंदर आपने फिर से एफ टू, पहले एफ वन लिया था एक कॉन्सेंट्रिक क्लोज्ड स्फीयर, अब हम एफ टू ले रहे हैं कॉन्सेंट्रिक क्लोज्ड स्फीयर, और जस्ट जो आपने आर टू लिया ना उसके, उसका जो रेडियस है एग्जैक्टली हाफ ले लेना है। तो एफ टू को आप कैसे लिख सकते हो, एस बार एक्स टू और आर टू का जो रेडियस है उसका हाफ। अगर हम इसी तरीके से करते रहें तो आपको एक सीक्वेंस मिल जाएगी, ठीक है। मतलब यहाँ पर देखिए, अब जैसे मैंने फिर से यहाँ पर ये कैसा था, ओपन था, ये मैंने एफ वन लिया था क्लोज, फिर इसको हमने फिर से ओपन लिया था, इसके अंदर हम कोई और पॉइंट ले लेते हैं और उसका जो रेडियस होगा इस आर टू का हाफ होगा। अगेन जिस पे आप ओपन स्फीयर बनाओगे ये बाहर नहीं जाना चाहिए, वो फिर से कैसा हमने लिया है, क्लोज्ड लिया है एफ टू। इसी मैनर से अगर हम बढ़ते रहेंगे आगे, कंटिन्यू करते रहेंगे तो हमें एक सीक्वेंस मिलेगी एफ एन। सीक्वेंस कैसी होगी, डिक्रीजिंग होगी। जैसे आप ऐसे बनाते जाओगे तो जो आपका F one, F two, F three बनेगा वो और छोटा बनता चला जाएगा, बहुत ही ऑब्वियस हो रहा है इससे, ठीक है। Then of non empty close subset of X where अगर मैं एफ वन इसी तरीके से डिफाइन करूँ, सो आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा कि जो एस बार, ठीक है, सेंटर उसका एक्स एन, हम ऐसे ही एफ एन की एफ एन की बात कर रहे हैं, जैसे कि हमने एफ वन अभी एफ टू डिफाइन किया ना, तो एफ टू था, एक्स टू उसमें था, तो एफ एन है तो एक्स एन हो जाएगा। रेडियस हम हाफ लेकर चल रहे हैं जब भी क्लोज्ड स्फीयर डिफाइन कर रहे हैं, और उसका जो रेडियस है हम हाफ ले रहे हैं। एफ टू था तो आर टू था, यहाँ पर एफ एन है तो आर, आर एन होगा और एग्जैक्टली उसका हाफ होगा। तो इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। अभी बोला कि जो सीक्वेंस, ये जो एफ एन आपको मिलेगी डिक्रीजिंग सीक्वेंस मिलेगी, बिकॉज इसी तरीके से इसी मैनर से अगर आप बढ़ते जाओगे आगे तो जो नेक्स्ट स्फीयर आपको क्लोज्ड स्फीयर आप लोगे वो और छोटा होगा पहले वाले से, ठीक है। इसका मतलब बहुत ही ऑब्वियस है, एफ एन प्लस वन जो आपको मिलेगा वो किसके अंदर कंटेन्ड होगा, एफ एन के अंदर कंटेन्ड होगा। एफ एन प्लस वन की इसी तरीके से अगर आप डेफिनेशन निकालो तो क्या होगा, जहां पर एन है एन प्लस वन लिख सकते हो, जहां पर आर एन आपने रेडियस लिया था वहां पे आर एन प्लस वन लिख सकते हो। F n plus one is contain in F n because it is a decreasing sequence, तो ये इसके अंदर चला गया, ये इसकी डेफिनेशन यहाँ, मतलब ये इसके इक्वल है तो ये लिखा हुआ है, ठीक है। F n plus one is contained in F n. Next देखो, हमें डायमीटर निकालना है एफ एन का, ठीक है। तो किसी किसी भी चीज़ का डायमीटर क्या होता है, आप रेडियस का ट्वाइस कर दो। अभी यहाँ पर हमने देखा एफ एन का रेडियस क्या है, आर एन का हाफ, ठीक है। आर एन का हाफ ये जो है इसका अगर मैं इंटू टू कर दूँ तो डायमीटर निकल जाएगा। ये जो डेल्टा एफ एन है वो डायमीटर का वो डायमीटर होता है, ठीक है। तो diameter of F n is equals to radius का ट्वाइस कर दिया, टू से टू कैंसिल, मतलब delta F n is equals to R n के इक्वल आ गया।
This delta मतलब diameter of F N will tends to zero as n as sorry as n tends to infinity. जो सीक्वेंस थी, जो ये एफ एन सीक्वेंस आपको मिली थी, वो कैसी सीक्वेंस थी? डिक्रीजिंग सीक्वेंस थी। अगर मैं इस चीज़ को फॉलो करूँ, आप इसी चीज़ को इन्फिनिटी टाइम रिपीट करते चले जाओ, तो जो आपको स्फीयर मिलेगा, जो क्लोज्ड स्फीयर की हम बात कर रहे हैं, उसका जो डायमीटर होगा वो ज़ीरो के टुवर्ड्स टेंड करेगा, क्योंकि एक टाइम ऐसा आएगा जो, जो आपका स्फीयर है वो छोटा और छोटा बनता चला जाएगा। तो जैसे ही एन की वैल्यू जो है वो इन्फिनिटी के टुवर्ड्स टेंड करेगी, आपका जो डायमीटर है, जो एफ एन का जो डायमीटर है वो जीरो के टुवर्ड्स टेंड करेगा। ठीक है। Next, since x is complete, therefore by Cantor intersection theorem we can conclude that intersection of this F n where n is equals to one to infinity contains exactly one point, say x belongs to x. Cantor intersection theorem का जो प्रूफ है वो मैंने ऑलरेडी अभी लास्ट वीडियो, लास्ट लेक्चर में ही अपलोड किया है, तो अगर किसी को प्रूफ देखना है तो आप लोग वो वीडियो देख सकते हो। जस्ट मैं एक बार कैंटर इंटरसेक्शन थ्योरम की जो स्टेटमेंट है उसको आपको बताना चाहूँगी, सो that आपको ये रिजल्ट कहाँ से आया उसमें कोई डाउट ना हो। सो कैंटर इंटरसेक्शन थ्योरम में क्या है कि कोई भी एक्स अगर आपका कंप्लीट metric space है, एफ एन आपकी कोई डिक्रीजिंग सीक्वेंस है of non empty close set, ये कंडीशन आप देख सकते हैं एग्जैक्टली हमारी सेटिस्फाई हो रही है। एक्स हमारा कंप्लीट metric space भी है, एफ एन जो है वो हमें डिक्रीजिंग सीक्वेंस भी मिल रहा है, और ये जो एफ एन था वो हमारे क्लोज्ड सेट का ही डिक्रीजिंग सीक्वेंस था, और ये एफ एन प्लस वन जो है that is contained in F N. ठीक है, तो जो सीक्वेंस होगा डायमीटर्स का, मतलब डेल्टा एफ एन होगा, if that converges to zero then जो इस एफ एन का जो इंटरसेक्शन होगा that is equals to F exactly एक पॉइंट को कंटेन करेगा। मतलब जो इंटरसेक्शन है वो फाइव के इक्वल नहीं होगा, नॉन एम्प्टी नहीं होगा, और एग्जैक्टली एक ही पॉइंट को कंटेन करेगा। जैसे कि इफ मैं यहाँ पर ये सीक्वेंस बनाती हूँ, मैंने समझा रखा है ऑलरेडी। इफ इस तरीके से हम सीक्वेंस बना रहे हैं, ये हमने एफ वन ले लिया, ये एफ टू ले लिया, ये एफ थ्री ले लिया, ऐसे हम इस वजह से ले रहे हैं क्योंकि जो सीक्वेंस है वो डिक्रीजिंग सीक्वेंस है, और ऐसे चलते चलते जो डायमीटर है आपका एफ एन का, और ये सारे क्लोज हैं, ठीक है, तो जो डायमीटर है वो जीरो को टेंड करेगा अगर इसी चीज़ को हम ऐसे चलते जाएँगे, ठीक है। तो एक टाइम आएगा जो आपका स्फीयर बनेगा वो जीरो को, उसके, उसका जो डायमीटर है वो जीरो को अप्रोच करेगा। तो ये बोलता है अगर मैं इन सब का इंटरसेक्शन लूँ तो सबसे छोटा वाला साइड मुझे, सबसे छोटा वाला स्फीयर मुझे मिलेगा वहाँ पर, ठीक है, सेट मिलेगा। तो ये जो इसका, अगर मैं ये मान लूँ कि ये इसका इंटरसेक्शन है तो ये एग्जैक्टली एक पॉइंट को कंटेन करेगा, ये थ्योरम ये कहती है, ठीक है। तो यहाँ पर सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही थी, हमने कैंटर इंटरसेक्शन थ्योरम लगाई, तो जो मुझे इसका इंटरसेक्शन मिलेगा उसमें सिर्फ एक पॉइंट होगा, उस पॉइंट को हमने मान लिया एक्स, क्योंकि अभी सब इंटरसेक्शन में है, ठीक है, सब में प्रेजेंट है, तो मैंने बोल दिया कि ये जो x that, sorry this x belongs to F N. Now x belongs to, अगर एफ एन में बिलोंग कर रहा है, एफ एन बाय डेफिनेशन क्या है, एक क्लोज्ड स्फीयर है, तो एस बार लगा हुआ है और सेंटर उसका एक्स एन है, रेडियस का आर एन बाई हाफ है, ठीक है। तो अगर यहाँ से बिलोंग कर रहा है तो एक्स जो है वो यहाँ से बिलोंग कर रहा है। ये खुद किसके अंदर कंटेन है, अगर देखो रेडियस इसका हाफ है, मैं इस स्फीयर में कंटेन करेगा, ये जो क्लोज्ड स्फीयर है आपका इस ओपन स्फीयर में, अ, बिलोंग करेगा, कंटेन करेगा, क्योंकि हम ऐसे ही ले रहे हैं ना, ओपन फिर उसके अंदर एक क्लोज्ड है, देन ओपन उसके अंदर फिर क्लोज है। इसका रेडियस आप देख सकते हैं इस स्फीयर का, इसका हाफ था, इसका पूरा आर एन है, तो ये इससे बड़ा ही है, ठीक है। बट ये इसमें क्या डिफरेंस है, ये क्लोज है, ये ओपन है। नाउ इसका इंटरसेक्शन ए एन के साथ किसके इक्वल है, फाई के इक्वल है, यही अभी तक हम लेकर चल रहे हैं, आप देख सकते हैं। S x one R one का इंटरसेक्शन ए वन के साथ फाई है। एस एक्स टू, ये जो स्फीयर हमने ओपन स्फीयर ड्रॉ किया था उसका इंटरसेक्शन ए टू के साथ फाई है। ए आई हमारे nowhere dense set थे, यही लेकर चल रहे हैं। अगर इन दोनों का इंटरसेक्शन फाई के इक्वल है तो ये इसके अंदर था, इसके अंदर भी हो गया क्योंकि ये इसके अंदर कंटेन है, तो एक्स इसके अंदर हो गया। अब क्योंकि इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है तो इसका मतलब कि एक्स फिर ए एन के अंदर बिलोंग नहीं कर सकता, तो x do not belongs to this A N. अगर एक्स ए एन के अंदर नहीं बिलोंग कर सकता तो हम ऐसे ही लिखेंगे x do not belongs to the union of this, ठीक है। जब बिलोंग ही नहीं करता ए एन में तो आप उसके यूनियन में, में भी नहीं बिलोंग करेगा, where this n is equals to one to infinity, one n is equals to one to infinity इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि काउंटेबल है, इजंट इट। ये क्या है, काउंटेबल यूनियन है, तो आप काउंटेबल यूनियन को किस तरीके से लिखते हैं, n is equals to one to infinity. और ये ए एन यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, जैसा कि हम बोलते हुए बार बार आ रहे हैं कि ए एन जो है वो कैसा है, nowhere dense set है। ये जो एक्स एलिमेंट लिया था वो हमने स्पेस से ही लिया था, इसका मतलब जब एक्स ही इससे बिलोंग नहीं कर रहा तो ये आप एक्स को जो आपका स्पेस है, कंप्लीट metric space है, उसको आप इसके इक्वल नहीं लिख सकते या इसके इक्वल ऐसा रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। और जब आप इसके यूनियन को इस तरीके से रिप्रेजेंट नहीं कर सकते जो मैंने अभी आपको बताया, तो ये स्पेस कैसा हो जाएगा, second category space हो जाएगा। और यही चीज आपको प्रूफ करनी थी कि एवरी स्टेटमेंट ये थी ना, every complete metric space is of second category. Second category का कब होगा, जब आप countable union of nowhere dense set, इस तरीके से जब आप किसी चीज को रिप्रेजेंट ना कर पाए तो वो हो जाता है सेकंड कैटेगरी। तो आई होप ये प्रूफ आपको क्लियर है। आगे आने वाली वीडियोस में और इम्पोर्टेंट प्रूफ जो है हम डिस्कस करने वाले हैं। थ्योरम से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। And thank you for listening.